नमस्कार दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम RIPPLE COUNTER को इन डिटेल डिस्कस करेंगे और वो भी हम थ्री बिट का RIPPLE COUNTER explain करेंगे। तो दोस्तों, RIPPLE COUNTER को समझने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमेशा ध्यान रखने हैं। वो पॉइंट आपके इस तरीके से हैं। All flip flops must be in toggling mode, यानी जितने भी फ्लिप फ्लॉप्स आप यूज करोगे, अगर आपने थ्री बिट RIPPLE COUNTER बनाना है तो आपको पता है कि एक फ्लिप फ्लॉप आपका एक ही बिट स्टोर करता है, तो अगर थ्री बिट्स की आप बात करोगे तो आपको तीन फ्लिप फ्लॉप चाहिएंगे। अगर आप फोर बिट्स की बात करोगे तो आपको चार फ्लिप फ्लॉप्स चाहिएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पे थ्री बिट RIPPLE COUNTER है, तो जितने भी फ्लिप फ्लॉप्स आप यूज करोगे, that is, uh, three number of flip flops, वो सारे फ्लिप फ्लॉप्स आपके टोगल मोड में होने चाहिए। पॉइंट ये है कि टोगल मोड्स में कैसे होंगे। अगर आप जेके फ्लिप फ्लॉप यूज करोगे तो सभी फ्लिप फ्लॉप्स के इनपुट्स आपको हाई लॉजिक देने पड़ेंगे, क्योंकि जेके जब आपका वन वन होता है तभी वो आपकी टोगलिंग मोड में काम करता है, यानी कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट आपको मिलता है। अब दोस्तों, नेक्स्ट जो पॉइंट है वो भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। External clock pulse given to only one flip flop, यानी आपका RIPPLE COUNTER क्या है, Asynchronous counter है, यानी इसका मतलब जो एक्सटर्नल क्लॉक पल्स है वो सभी फ्लिप फ्लॉप्स पे तो अप्लाई नहीं हो सकती। तो इसका मतलब जो एक्सटर्नल क्लॉक पल्स है वो सिर्फ एक ही फ्लिप फ्लॉप को दी जाएगी, बाकी फ्लिप फ्लॉप्स को, बाकी बचे फ्लिप फ्लॉप्स की आउटपुट ही एक तरीके से क्लॉक पल्स का काम करेंगी। अब जो एक्सटर्नल क्लॉक पल्स किसी एक फ्लिप फ्लॉप को दी जाएगी वो फ्लिप फ्लॉप्स की पोजीशन आपकी लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट पोजीशन होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये आपको पता ही है जो नेक्स्ट पॉइंट है, it is asynchronous counter. तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे सर्किट डायग्राम्स की। सर्किट डायग्राम थ्री बिट आपका RIPPLE COUNTER है, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास तीन फ्लिप फ्लॉप्स हैं और जो फ्लिप फ्लॉप्स है वो हम यहाँ जे के यूज करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है जे नोट के नोट। अगर इसको टोगलिंग मोड में काम कराना है तो दोस्तों इसकी जो इनपुट्स हैं वो हाई लॉजिक्स होनी चाहिए। इसकी क्या, सभी फ्लिप फ्लॉप्स की जो इनपुट्स हैं वो हाई लॉजिक होंगी, तभी आपके जेके फ्लिप फ्लॉप्स टॉगलिंग मोड में काम कर सकते हैं। ये चीज़ हो गई। दूसरा पॉइंट था कि जो लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट पोजीशंस पे फ्लिप फ्लॉप है, सिर्फ एक्सटर्नल क्लॉक पल्स उसी को अप्लाई करना है। तो ये आपका क्लॉक है, ये आपका जे नोट के नोट यानी लिस्ट सिग्निफिकेंट पोजीशंस, अ, यहाँ है, जो बिट यहाँ स्टोर होगी और उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लॉक पल्स अप्लाई करेंगे। और क्लॉक पल्स कैसा देना है हमें, नेगेटिव एज ट्रिगरिंग। आप चाहें तो पॉजिटिव एज ट्रिगरिंग भी दे सकते हैं। लेक्चर के एंड में पता लग जाएगा कि पॉजिटिव एज ट्रिगरिंग से क्या फायदा है और एज नेगेटिव एज ट्रिगरिंग से क्या फायदा है।
अब दोस्तों इसके बाद क्या है कि असिंक्रोनस काउंटर्स में हमने देखा था कि एक फ्लिप फ्लॉप की आउटपुट हमारी दूसरे फ्लिप फ्लॉप की क्लॉक पल्स बन जाती है, ये हमने बना दिया। फिर दोस्तों ये जो फ्लिप फ्लॉप है इसकी जो आउटपुट है वो हमारी नेक्स्ट फ्लिप फ्लॉप की फिर से क्लॉक पल्स बन जाएगी। इस तरीके से क्यू नोट हमारा इस फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है, क्यू वन इस फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है और क्यू टू आपका इस फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है। इसका मतलब जो क्यू नोट है वो आपकी लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट है और क्यू टू आपकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है। अब यहां से आपको बताना चाहते हैं कि आपने क्लॉक कैसी दी है। क्लॉक हमने दी है नेगेटिव एज ट्रिगरिंग। ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ टाइप्स ऑफ ट्रिगरिंग, आप चाहें तो वो वीडियो पहले देख लें, उसके बाद ये टॉपिक बहुत इजीली समझ आ जाएगा। अब यहाँ बात करते हैं दोस्तों नंबर ऑफ स्टेट्स। अगर आपके पास तीन नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स हैं तो नंबर ऑफ स्टेट्स का फार्मूला होता है two raise to power number of flip flops, that is three. इसका मतलब हमारी आठ पॉसिबल स्टेट्स होंगी मैक्सिमम। और बात करते हैं दोस्तों आउटपुट फ्रीक्वेंसी। अगर हमारी यहाँ पे इनपुट फ्रीक्वेंसी लेट से एफ इन है तो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होगी F in input frequency divided by total number of states that is eight. तो ये हमारी आउटपुट फ्रीक्वेंसी का एक्सप्रेशन होगा, इसीलिए हम इसको फ्रीक्वेंसी डिवाइडर भी कहते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये काउंटर आपका अप है या डाउन, क्योंकि रैंडम हो नहीं सकता क्योंकि ये Asynchronous counter है। तो दोस्तों ये, अ, हमारा लॉजिकली जब हम waveforms को एक्सप्लेन करेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि ये अप सीक्वेंस में जा रहा है या डाउन सीक्वेंस में। तो अब सबसे पहले जितने भी फ्लिप फ्लॉप्स हैं सभी फ्लिप फ्लॉप्स आपके नेगेटिव एज ट्रिगरिंग पल्स पे काम करते हैं। तो जितने भी हमारे ट्रेलिंग एज हैं उसको आप एक बार मार्क कर लें। फर्स्ट पे ये है, सेकंड का ये है, थर्ड का ये है, फोर्थ का ये, फिफ्थ का ये है, सिक्स्थ क्लॉक पल्स का ये है, सेवन्थ का ये है एंड सो ऑन। अब दोस्तों बात करते हैं क्यू नॉट की। क्यू नॉट यानी ये जो है जे नॉट और के नॉट आपका वन वन पे है। इसका मतलब ये होगा कि जब भी इसको ट्रेलिंग एज मिलेगी इस फ्लिप फ्लॉप को, तभी ये अपने आप को टॉगलिंग कंडीशंस में करेगा, यानी जो आउटपुट होगी वो प्रीवियस स्टेट का कॉम्प्लीमेंट्री होगी, यानी हर पॉसिबल क्लॉक पल्स पे ये अपने आप को टॉगल करेगा। पहला मान लीजिए सारे फ्लिप फ्लॉप्स के आउटपुट हमारे रीसेटेड थे, जीरो थे, तो इसका मतलब इस मोमेंट से जस्ट पहले तक आपका जो आउटपुट है क्यू नॉट वो फिक्स रहेगा। जैसे ही आपका ट्रेलिंग एज मिलेगा या ट्रांजिशंस हाई टू लो मिलेगा आपको, इस मोमेंट पे आपका फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट क्या होगा, टोगल करेगा। यानी पहले अगर जीरो था तो अब ये दोस्तों वन हो जाएगा। ये वन कब तक रहेगा, जब तक आपको नेक्स्ट ट्रेलिंग एज नहीं मिल जाती। अब नेक्स्ट यहाँ पे मिल चुकी है, फिर से आपकी सेकंड क्लॉक पल्स अप्लाई होगी, उसकी जो ट्रेलिंग एज होगी वो आते ही ये फ्लिप फ्लॉप काम करना स्टार्ट करेगा। और ये काम कैसा करता है, जो इसकी प्रीवियस स्टेट्स है उसका जस्ट कॉम्प्लीमेंट्री ये आपका प्रेजेंट आउटपुट देगा। पहले आपकी वन थी तो अब दोस्तों ये आपकी जीरो हो जाएगी। जीरो कब तक रहेगी, जब तक नेक्स्ट आपका ट्रेलिंग एज नहीं मिलेगा। इस मोमेंट पे ये फ्लिप फ्लॉप फिर से काम करेगा और आपकी आउटपुट क्या करेगा, बारी बारी से टॉगल करता रहेगा। इस मोमेंट तक आपकी आउटपुट फिर से आपकी स्टैंड बाय पोजीशन पे रहेगी और इसके बाद फिर से आपकी आउटपुट टॉगल हो जाएगी। नेक्स्ट जो ट्रेलिंग एज मिलेगी उस टाइम से पहले तक फिर से ये स्टैंड बाय, इस मोमेंट पे फिर से ये क्या करेगा, टॉगल कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपका जो फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप है ये आपको ऐसी आउटपुट मिलेगी। अब पॉइंट क्या है, Q1, Q1 कैसे ड्रॉ करें। Q1 दोस्तों इस फ्लिप फ्लॉप का आउटपुट है। जे के, जे वन और के वन ऑलरेडी वन वन है, यानी जैसे ही इस फ्लिप फ्लॉप को, अ, ट्रेलिंग एज पल्स मिलेगी तभी ये फ्लिप फ्लॉप आपका काम करेगा। और काम क्या करेगा, हर बार अपनी प्रीवियस आउटपुट जो भी होगी उससे कॉम्प्लीमेंट्री आउटपुट देता रहेगा। तो इसका मतलब जो क्यू नोट है वो इसके लिए एक क्लॉक पल्स का काम करेगा। और क्यू नोट यहाँ पे क्या है, नेगेटिव एज ट्रिगरिंग्स के साथ इस फ्लिप फ्लॉप में दिया गया है। तो क्यू नोट में जो आपकी ट्रेलिंग एज है आप उसको मार्क कर लीजिए। इसका मतलब जो Q1 है वो इस ट्रेलिंग एज से पहले अपनी आउटपुट्स को चेंज नहीं करेगा। इस पे आपका क्या करेगा, J one K one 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 है, इसका मतलब जैसे ही ये मोमेंट इस फ्लिप फ्लॉप को मिलेगा ये फ्लिप फ्लॉप अपने आउटपुट को जीरो से वन में चेंज कर लेगा। क्यों? क्योंकि जब आपका J and K one one होता है तो आपकी प्रेजेंट आउटपुट प्रीवियस आउटपुट का कॉम्प्लीमेंट होता है। ये कब तक वन रहेगा, जब तक इसको सेम ट्रेलिंग एज नहीं मिल जाती। इस मोमेंट पे फिर से ये क्या करेगा, अपने आउटपुट्स को टॉगल करेगा, यानी कॉम्प्लीमेंट करेगा। ये कब तक करेगा, जब तक इसको सेम ट्रेलिंग एज नहीं मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ से अब फिर से ये आपका क्या करेगा, अपने आउटपुट्स को हाई लॉजिक कर लेगा। तो इस टाइप से ये आपका Q1 का वेवफॉर्म बन गया। अब बात करते हैं Q2 की। Q2 क्या है, Q2 आपका इस फ्लिप फ्लॉप के आउटपुट पे मिलेगा, जिसके लिए J2 और K2 already high logics हैं, लेकिन Q1 आपका इस फ्लिप फ्लॉप के लिए एज ए क्लॉक पल्स का काम करेगा और वो क्लॉक पल्स आपकी नेगेटिव एज ट्रिगरिंग पल्स है। तो यानी नेगेटिव एज ट्रिगरिंग मोमेंट आपका यहाँ पे आएगा, क्योंकि यही आपका ट्रेलिंग है। तो इसका मतलब दोस्तों इस मोमेंट से जस्ट पहले तक Q2 आपका चेंज होगा ही नहीं। आपका ये फ्लिप फ्लॉप काम तभी करेगा जब इसको ट्रेलिंग एज मोमेंट मिलेगा क्लॉक पल्स की हेल्प से। Q1 इसके लिए क्लॉक पल्स बन चुकी है, इस मोमेंट पे आके ये अपने आपको चेंज करेगा और अब इसकी आउटपुट हाई लॉजिक हो जाएगी।
और ये हाई लॉजिक कब तक रहेगी, जब तक आपका Q1 next trailing as इसको नहीं मिल जाता। तो इस टाइप से दोस्तों ये आपकी waveforms बनेंगी आउटपुट्स की। अब हम देख लेते हैं कि हमारा जो क्लॉक पल्स वन है इसमें Q2, Q1, Q0 क्या है। क्लॉक पल्स वन में Q0 one हो चुका है, Q1 zero है, Q2 आपका जीरो है, that is zero zero and one. Clock two में देखो दोस्तों Q0 आपका क्या है, वन है, और Q1 आपका जस्ट यहाँ पे वन हो चुका है और Q2 आपका जीरो है, इसका मतलब जीरो वन एंड यहाँ पे क्या है, Q0 आपका यहाँ पे जीरो हो चुका है। ध्यान से देखिए जो आपकी सेकंड क्लॉक पल्स का ट्रेलिंग एज है यहाँ पे Q0 आपका जीरो हो चुका है, ये आपका जीरो है। अब थर्ड क्लॉक पल्स पे देखेंगे हम, थर्ड क्लॉक पल्स के ट्रेलिंग एज पे ये आपका हाई हो चुका है, Q1 आपका ऑलरेडी हाई है, Q2 आपका यहाँ लॉजिक लो है, तो ये हो गया। फोर्थ में दोस्तों, फोर्थ के जो ट्रेलिंग एज है वहां पे Q0 आपका वन से जीरो जा चुका है, Q1 आपका यहाँ पे क्या है, अगेन वन से जीरो जा चुका है, और Q2 जो है ये अब आपका लॉजिक लो से हाई ट्रांजिशंस हो चुका है, that is high logic. Q fifth clock pulse में देखो दोस्तों, ये आपका क्या है, हाई लॉजिक, ये आपका लो लॉजिक, ये आपका हाई लॉजिक, यानी high logic, low logic and high logic. Sixth में देखो जरा, सिक्स्थ में आपका क्या है, लो लॉजिक, ये हाई लॉजिक है और ये भी हाई लॉजिक है, यानी ये हाई लॉजिक, ये हाई लॉजिक और ये low logic. Seventh clock pulse पे क्या होगा, यहाँ देखो दोस्तों, ये भी हाई लॉजिक है, ये भी हाई लॉजिक और ये भी हाई लॉजिक। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा स्पेस कम है, आप चाहें तो एट्थ क्लॉक पल्स के साथ भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं। उसमें आप देखोगे कि Q नॉट, Q one और Q2 जो आउटपुट्स हैं वो सभी आपकी लो लॉजिक हो चुकी हैं। तो इस तरीके से आप देखो यहाँ पे इसका डेसिमल इक्विवेलेंट कितना है, वन जीरो वन जीरो, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट टू, इसका दोस्तों थ्री है, इसका यहाँ फोर है, इसका यहाँ फाइव है, इसका यहाँ सिक्स है, इसका ये सेवन है और ये फिर आपका जीरो है। तो इसका मतलब यहाँ से ये क्लियर है कि अगर आप आउटपुट, स्टैंडर्ड आउटपुट को नेगेटिव एज ट्रिगरिंग से क्लॉक पल्स अप्लाई करते हो तो आपकी जो सीक्वेंस है वो आपकी अप सीक्वेंस बनेंगी, यानी असेंडिंग ऑर्डर्स में आपके नंबर बढ़ते जा रहे हैं। तो इसका मतलब यहां से हम ये कहेंगे कि अगर ऐसी कॉन्फ़िगरेशन यूज करोगे तो फिर आपका ये अप काउंटर है, डाउन काउंटर नहीं होगा। तो यहाँ आपने देखा अगर आपकी तीन बिट्स हैं तो कितने पॉसिबल स्टेट्स हैं आपकी, जीरो से लेके सेवन तक, तो आपकी यहाँ पे एट नंबर ऑफ स्टेट्स हैं और जितनी आपकी पॉसिबल स्टेट्स हैं आउटपुट फ्रीक्वेंसी आपकी उसी फैक्टर से डिवाइड कर दी जाती है। तो ये है दोस्तों आपका थ्री बिट RIPPLE COUNTER. यहाँ पे आपको एक चीज़ मैं और बता दूं कि अगर आपका अप काउंटर है तो उसको कैसे लिखे जाएगा थ्री बिट्स में। पहले हम जीरो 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 लिखेंगे, इसके बाद दोस्तों zero zero zero, zero zero one होगा, इसके बाद जीरो वन जीरो होगा, इसके बाद दोस्तों जीरो वन वन होगा, इसके बाद दोस्तों वन जीरो जीरो होगा, इसके बाद दोस्तों वन जीरो वन होगा, इसके बाद वन वन जीरो होगा और इसके बाद दोस्तों वन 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 होगा और इसके जस्ट बाद जो होगा वो हमारा फिर से जीरो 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 से स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर ऐसी सीक्वेंस हमारी बनती है इस ऑर्डर में तो ऐसी सीक्वेंस को हम कहते हैं अप काउंटर। लेकिन दोस्तों डाउन काउंटर्स में क्या होगा, उल्टा होगा। मान लीजिए स्टार्टिंग आपकी मान लीजिए जीरो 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 है, तो इसके जस्ट बाद हमारी जो मैक्सिमम स्टेट्स है वो पहले आएगी वन वन वन। इसके बाद हम एक एक नंबर को डिक्रीज करते जाएंगे वन वन जीरो, इसके बाद हम क्या करेंगे वन जीरो वन, इसके बाद क्या होगा वन जीरो जीरो, इसके बाद क्या होगा जीरो वन वन, इसके बाद क्या होगा जीरो जीरो वन और इसके बाद फाइनली क्या होगा दोस्तों ये। तो ऐसी अगर सीक्वेंस हो, पहले जीरो है, फिर सेवन आ जाए, फिर सिक्स, फिर फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर यहाँ पे सॉरी ये टू होगा और फिर फाइनली यहाँ पे आपका क्या होगा जीरो जीरो वन होगा, दैट इज वन, और फाइनली फिर जीरो। तो इस टाइप से साइकिल हमारी चलती रहेगी। ऐसी सीक्वेंस को कहेंगे हम डाउन काउंटर और इसको कहेंगे अप काउंटर। लेकिन पॉइंट क्या है दोस्तों, हमारा जो Asynchronous counter है उसका एक प्रॉब्लम था, हमारे जितने भी Asynchronous काउंटर्स हैं वो हमारे क्या होंगे, ट्रांजिशन स्टेट्स हमेशा प्रेजेंट होगी ड्यू टू प्रोपगेशनल डिले। इसका मतलब ये है कि जैसे ही अगर हम क्लॉक पल्स एट्थ अप्लाई करेंगे, देखो दोस्तों हमारी क्या जाएगी, सेवंथ क्लॉक पल्स अप्लाई किया तो वन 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 है, एट्थ क्लॉक पल्स अप्लाई करेंगे तो फाइनली रिजल्ट हमें जीरो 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 मिलेगा। लेकिन दोस्तों एक्चुअली ये जीरो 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 नहीं मिलता। कैसे, क्यों नहीं मिलता? सबसे पहले क्या होगा, क्यू नॉट यानी ये जो आपका लिस्ट सिग्निफिकेंट फ्लिप फ्लॉप यहाँ पे था, पहले ये टोगल होगा, पहले इस वन का जीरो बनेगा, ये वन एज इट इज रहेंगे। इसके बाद दोस्तों जो क्यू वन है ये टोगल होगा, इसके बाद ये जीरो एज इट इज, ये जीरो और ये आपका वन होगा। फिर दोस्तों जो क्यू टू है वो टोगल होगा, इसका मतलब इसका वन का जीरो बनेगा, ये जीरो एज इट इज, ये जीरो एज इट इज, यानी वन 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 से जीरो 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 में अगर हम ट्रांजिशंस करेंगे तो इसके बीच में हमारी ये जो स्टेट्स हैं ये स्टेट्स हमारी अनरिक्वायर्ड हैं।
और आउटपुट पे ये स्टेट्स भी शो होंगी और हमें लगेगा कि हमारा काउंटर खराब हो चुका है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको कहते हैं transition states are present due to propagational delay, यानी एकदम से सारे के सारे जो, अ, फ्लिप फ्लॉप्स हैं वो काम करेंगे नहीं क्योंकि ये असिंक्रोनस काउंटर्स है। एकदम से काम ना करने की वजह से एक बार ये टोगल करेगा, उसके बाद फिर ये टोगल होगा, उसके बाद ये टोगल होगा। इतने में हमारी दो या तीन, अ, जो ट्रांजिशन स्टेट्स होंगी, अनरिक्वायर्ड स्टेट्स होंगी, वो हमें डिस्प्ले पे दिखेंगी। यही हमारी प्रॉब्लम है। अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है दोस्तों, कि अगर हम इस टाइम पीरियड्स के बीच, यानी क्लॉक एट्थ और क्लॉक जीरो, इसके बीच में जितना भी टाइम हमें मिलेगा, अगर उस टाइम पे हमारा डिस्प्ले हम बंद करा दें, यानी एक ऐसा सिग्नल अप्लाई करें डिजिटल सर्किट्स में जिसमें हमारी ये जो ट्रांजिशन स्टेट्स हैं ये दिखें ही ना, तो ऐसे सिग्नल को कहते हैं स्ट्रोब सिग्नल्स। तो डिजिटल सर्किट्स में हम स्ट्रोब सिग्नल सप्लाई करते हैं ताकि हमें वन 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 के बाद डिस्प्ले पे डायरेक्ट जीरो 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 ही दिखे, इन बिटवीन ये जो ट्रांजिशन स्टेट्स थी ये वहां अपीयर ही ना हो। So this is all about three bit ripple counters. I hope दोस्तों वीडियो आपको सब समझ आया होगा। So this is the end of the video. Thank you so much for watching this video.